राधे कृष्णा दोस्तों welcome to cook with Abhilasha. यहाँ पर आपको वीडियो के साथ ऐसी टिप्स और ट्रिक्स मिलती रहेंगी, जिससे आप जो भी recipe बनाएँगे, आपकी recipe एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ऐसी ही टिप्स और ट्रिक्स अगर आपको आगे भी चाहिए तो इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है, जिससे जो भी न्यू वीडियो आए, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो फिर शुरू करते हैं आज की recipe.
शाम की छोटी मोटी भूख के लिए ये बहुत ही अच्छा और हेल्दी नाश्ता है फ्रेंड्स। आज मैंने इसी नाश्ते को एक्चुअली शाम को बनाया है। बच्चों को बहुत तेज़ भूख लगी थी तो जल्दबाजी में मैंने यही बनाया था। तो आज इस recipe को आपसे मैं शेयर कर रही हूँ। ये recipe आपको बहुत पसंद आएगी, आपके पूरे परिवार को पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल ले लेंगे। तो मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें मैं सबसे पहले डालूँगी आटा। तो ये टेन टेबल स्पून आटा है। तो आपके घर में जितने सदस्य हैं आप उस हिसाब से आटा ले लीजिए। जितना आप आटा लें बस उसका हाफ आपको सूजी डालना है। तो सूजी अगर थोड़ी मोटी है तो उसे थोड़ा सा मिक्सी में चला लीजिए। तो अब ये लिया है मैंने कच्चे आलू। तो कच मैंने एक्चुअली आलू को ग्रेट कर लिया था और पानी से अच्छे से धो लिया था और पाँच मिनट के लिए मैंने इसे गर्म पानी में डाल दिया था। और अब ये डालेंगे कुछ सब्जियाँ। तो अदरक हरी मिर्ची डाल दी है, गाजर डाल देंगे, धनिया पत्ती डाल देंगे। तो आप इसमें जो आपके पास है घर में वो डाल दीजिए। मेरे पास घर में आज यही चीज़ें थी तो मैंने डाल दी। गाजर वगैरह, आपको शिमला मिर्च वगैरह भी डालनी है तो वो भी आप डाल सकते हैं। अब इसे कर लेंगे मिक्स और इसमें कुछ डालेंगे मसाले। आलू को पाँच मिनट के लिए आप अगर पानी में डालेंगे ना तो इससे क्या होगा, आलू सॉफ्ट हो जाएगा तो जल्दी से कुक हो जाएगा। अब थोड़ा सा नमक डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्ची, थोड़ा सा धनिया पाउडर। तो जो भी मसाला आपको कम पसंद है उसे कम डाल सकते हैं। थोड़ा सा अजवाइन डाल दिए, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अजवाइन के ऊपर थोड़ा सा क्रश कर लीजिए। थोड़ी सी हींग हींग ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। थोड़ा सा चाट मसाला डाल दिया है इसमें और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, एकदम चटपटा टाइप का हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये सारे मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। अब इसे हम हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथ से अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसीलिए हम हाथ से अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए, अगर आपके पास सामान है घर में और आलू वगैरह ग्रेट करके रखा हुआ है तो इस नाश्ते को बनाने में आपको घड़ी से देख के पाँच मिनट से ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगेंगे और फटाफट बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, हमने इस तरीके से इसका एक गीला गीला सा डो बना लिया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी जाएगा, बहुत थोड़ा सा। इसका जो बैटर है बस थिक ही होगा, बस थोड़ा सा पानी हम इसमें मिलाएंगे। तो थोड़ा पानी हमने इसमें डाल दिया है और इसी चमचे से मैं बनाऊंगी नाश्ते को, तो इससे मैंने थोड़ा सा मिक्स कर दिया है। थोड़ा सा मैं पानी और डालूंगी। तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है, करीबन मैंने इसमें छः सात टेब, टेबल स्पून पानी डाला है, बस इससे ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है। तो कंसिस्टेंसी आपको ऐसी ही रखनी है जैसी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देख सकते हैं आप। और पाँच मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रख देंगे, फिर नाश्ते को बनाते हैं।
तो अब पाँच मिनट हो चुकी है, गैस ऑन कर दिया मैंने और गैस पर पैन रख दिया है और इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर दिया है। इस तरीके से हाथ लगा के देख लेंगे कि इसमें हीट आ रही है या नहीं आ रही है, क्योंकि जो पैन है हमारा गर्म होना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बस हीट आनी चाहिए, काफ़ी तेज़ हीट नहीं आनी चाहिए। तो अब इस तरीके से हम इसे फैला देंगे, इक्वल फैलाना है हमें, बहुत ही आसानी से फैल जाएगा ये। बस थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि चारों तरफ ये एक जैसा फैल जाए, बीच में मोटा नहीं रहना चाहिए, नहीं तो वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको देती हूँ कि जब आप आलूओं को पाँच मिनट के लिए पानी में छोड़ देंगे तो क्या होगा, आलू सॉफ्ट हो जाएंगे और जब आप कुक करेंगे तो आलू बहुत जल्दी पक जाता है। फिर तो आलू को आप पाँच मिनट के लिए पानी में छोड़ दीजिएगा, उसके बाद ही आप मिक्स कीजिएगा बैटर में। और ये इस तरीके से आपको फैलाना है चारों तरफ, तो इक्वली फैलाना है। अगर आप बीच में मोटा इधर पतला कर देंगे तो फिर वो अच्छे से सिकेगा नहीं, कहीं कच्चा और कहीं पका ऐसा हो जाएगा। तो इस नाश्ते को बनाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी फ्रेंड्स। और ये देखिए सिक चुका है तो हमने ये पलट दिया है और फटाफट बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपके घर में आठ दस सदस्य हैं तो आप पहले से ही सब प्रिपरेशन करके रख लीजिएगा और फिर बना लीजिएगा, क्योंकि दो तीन सदस्यों के लिए तो ये तुरंत की तुरंत आप बना सकते हैं, लेकिन ज़्यादा लोग होंगे तो आपको पहले से सब्जी वगैरह कट करके रखनी होगी। और सबसे अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, इसमें बिल्कुल भी ऑयल का यूज़ नहीं है, बस दो से तीन बूंद ऑयल डाला है, आप देख सकते हैं, और उसमें ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये नाश्ता कम एक्चुअली इससे पेट भर जाता है। मैंने तो एक्चुअली तीन ये खा लिए थे, क्या कहें इसे चीला कह, कहूँ या पराठा कहूँ, जो भी आप कह लीजिए, आपका मन है। तो मैंने तीन खा लिए थे, मेरा पेट भर गया। फिर उसके बाद मैंने खाना नहीं खाया और बच्चों को बहुत पसंद आया, बहुत ही अच्छा फ्लेवर था इसका। आपको बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे आप आलू का या कोई मिक्स पराठा टाइप का आप खा रहे हैं। तो इसे बिगनर्स भी बना सकते हैं। देखिए सिक चुका है तो हमने निकाल लिया है, अलट पलट करके हमने आसानी से ये सेक लिया था। अब फिर से ग्रीस कर लेंगे, बिल्कुल ही मैंने ऑयल नहीं लगाया, बस जो ब्रश में था वही लगाया है। और फिर इसे फैला देंगे। देखिए मैंने चारों तरफ इसे एक जैसा फैलाया है, बस इसका आपको ध्यान रखना है, चारों तरफ एक जैसा ही फैलाना है। और दो तीन बूंद ऑयल बस ऊपर से लगा देना है। तो अब इसे थोड़ा सा हम कवर कर देंगे। ये प्रोसेस मैं आपको इसीलिए बता रही हूँ, अगर आपको जल्दबाजी है और काफ़ी सारे लोगों के लिए नाश्ता बनाना है तो कवर करके बनाइएगा, जिससे ये ऊपर से जल्दी से कुक हो जाता है। और जब ऊपर से कुक हो जाएगा तो फिर ये नीचे से भी अच्छे से कुक हो जाएगा। फिर तो देखिए पलट दिया है, ये जल्दी बन चुका है हमारा। तो अब नीचे से भी हम इसे सेक लेंगे।
बस थोड़ा सा प्रेस करते हुए हम इसे नीचे से भी सेक लेंगे। अच्छे से सेकना होगा आपको इसे, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। जब आप खाएँगे ना तो फिर सूजी और जो आटा है वो कच्चा कच्चा लगेगा। इसीलिए इसे चारों तरफ हमें अच्छे से सेकना है। गैस का फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है, फुल फ्लेम पर आपको इसे नहीं सेकना है। तो बहुत अच्छे से मैंने इसे सेक लिया है और जो भी बैटर बचा है बाकी के भी हम इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए अलट पलट करते हुए चारों तरफ से मैंने इसे बहुत बढ़िया सेक लिया है। आप कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया आया है। तो ये भी सेक कर तैयार है, तो बाकी के भी हम सेक लेते हैं। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। बहुत ही टेस्टी और एकदम चटपटा नाश्ता बना है। मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आया था। और फिर इसके खाने के बाद मेरे घर में किसी ने खाना नहीं खाया, इससे पेट अच्छे से भर चुका था। तो आप जल्दबाजी में जब कुछ समझ में ना आए तो इस हेल्दी नाश्ते को बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो आज की recipe कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।